तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? तो Swallowed Star के नेक्स्ट Novel के एपिसोड नंबर 221 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि Luo Feng ने उस बंदे को मार दिया होता और अभी के दरमियान Luo Feng के सामने दो बंदे आ चुके होते और अब फिर हमें सीन चेंज कर लेट नाइट का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे three storey pavilion of further family का दिखाया जाता है, जहाँ पे प्योर फर्दर टाउ वहाँ पे अपने पैरों को क्रॉस करके बैठा हुआ होता है और वो कहता है कि जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिली है यहाँ के मर्तबा अभी टू स्पेशल इन्वॉल्व जो कि अनडाइंग श्राइन से आए हुए हैं वो अभी स्वेलोड माउंट सिटी में आ चुके हैं। अभी रॉकविन जियोंग यहाँ पे वो बास्टर्ड मुझे कभी उससे मिलने नहीं देखा और अभी के दरमियान वो उन्हीं दोनों के बारे में बात कर रहा है जो कि Luo Feng के सामने, और कहता है कि आखिर मैं उन दोनों बंदों से कैसे मिलूंगा। लेकिन तभी वहाँ पे कोई धमाका होता है और एक मैड एनर्जी पूरी जगह नॉर्थ ईस्ट में फैल जाती है, जिसके मर्तबा प्योर फैदर तो भी उसको महसूस कर जाता है। वो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन की तरफ देखता है, जहाँ पे वो उसी की तरफ निकल जाता है, जहाँ पे वो देखता है कि वहाँ पे वन किलोमीटर थंडरबोल्ट उस पूरे City Leader की मैंशन के ऊपर फ्लोट कर रही हैं। वहाँ पे लाइटनिंग फ्लैश हो रही है, जिसे देखकर प्योर फेदर टॉ भी शॉक हो जाता है और वो कहता है कि ये ऐसा नहीं हो सकता। और मैं बताया जाता है कि इस पूरे स्वेलोड माउंट सिटी में स्टन हो जाती है सीन को देखकर। यहाँ पे चारों तरफ थंडरबोल्ट ही अपीयर हो रहा था और ये रात का समय था, ऐसा लग रहा था कि पूरा इंजोरा हो चुका है, मतलब उजाला। और अब फिर हमें प्योर फेदर ताओ को दिखाया जाता है जो उधर देखकर कहता है कि आखिर उधर चल क्या रहा है, क्या वो बैस्टर रॉकविन अपने डोमेन को रिलीज कर रहा है, आखिर उसका सामना किस पावरफुल वॉरियर की तरफ हो चुका है। और वो उसी की तरफ निकल चलता और हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे कोई और डोमेन लेवल वॉरियर्स नहीं थे, वहाँ पे दो ही बंदे थे जो कि एक दूसरे से लड़ रहे थे। और यहाँ पे वो सोचता है कि आखिर दूसरा बंदा कौन होगा कि उससे अटैक कर रहा है, क्या वो अर्ली स्टेज का डोमेन लॉर्ड लेवल का बंदा होगा या फिर मिड स्टेज या फिर लेट स्टेज या फिर पाइनेकल या फिर कोई और, उसको भी नहीं पता था। लेकिन अभी के मर्तबा वो वहाँ पे नहीं जाना चाहता था और उसने अपनी ऑरा को भी हाइड किए हुए था, क्योंकि अगर वहाँ पे कोई स्ट्रॉन्ग बंदा होता तो हो सकता है कि वो उसके ऑरा को डिटेक्ट करके उसे मार देता। और हमें बताया जाता है कि ये बैटल Luo Feng और रॉकविन जियोंग की ही हो रही थी और यहाँ पे अभी उनकी जो लेवल थी उसके मर्तबा ये बैटल एक से दो सेकंड में ही खत्म होने वाली थी। लेकिन जबकि मर्तबा Luo Feng को वो अटैक लग गई थी और Luo Feng गिर गया था तो उस पूरे सिनेरियो को खत्म होने में दस सेकंड लग गया था और इस पूरे इंटायर बैटल को सिर्फ दस सेकंड में निपटा दिया गया था।
फिर हमें सीन चेंज कर वहीं का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे पूरी तरफ लाइटनिंग स्पॉट निकल रही होती है और वहाँ का पूरा लग्जूरियस फ्लावर अभी पूरी तरह आग में झुलस रहा होता, वहाँ का पूरी जगह डिस्ट्रॉय हो चुका था। यहाँ तक कि प्योर फेदर फावे वो वहाँ पे चुप कर देख रहा था, वो उन सबको देखने की कोशिश कर रहा है कि आखिर यहाँ पर क्या है। और उसी के दरमियान Luo Feng ने भी उस स्टोरेज रिंग को ले लिया होता है। फिर हमें प्योर फेदर टॉ को दिखाया जाता है जो उसे देख कर क्या आता है कि ये तो स्टोरेज आइटम है और वो क्या था रॉकविंड जोंग के पास काउंटलेस ट्रेजर मौजूद थे और यहाँ पे वो इस City Leader का फेवरेट डिस्पल्स है, मतलब ये कि उसके पास ट्रेजर होना तो लाजमी है। यहाँ पे उस ब्लैक आर्मर मैन मतलब Luo Feng की तरफ देखता है जहाँ पे वो कहता है कि ये बंदा उतना स्ट्रॉन्ग नहीं लग रहा है और यहाँ पे वो सोचता है कि क्या इसे उसे मार देना चाहिए या फिर नहीं, और वो यहाँ पे हेसिटेट कर रहा है। फिर वो कहता है कि यहाँ पे मैं सेकंड गेस, मैं यहाँ पे इसको मार सकता हूँ, लेकिन अभी के मरतबा मुझे मूव चलना चाहिए या फिर नहीं। लेकिन तभी वहीं पे दो बंदे आ चुके होते हैं जो सीन पिछले एपिसोड का ही होता है जहाँ पे Luo Feng के सामने दो बंदे आ चुके होते हैं। यहाँ पे वो बंदे आकर अपने ऑरा को रिलीज कर देते हैं और इसे देखकर प्योर फेदर टॉ के भी एक्सप्रेशन चेंज हो जाते हैं और कहते हैं ये लोग तो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, बहुत ज़्यादा मुझसे भी ये ज़रूर बहुत पाइनिकल डोमेन लेवल के बंदे होंगे। यहाँ पे उनका एम्बिशन और लालच भी मेरे सामने कुछ नहीं है। और यहाँ पे वो कहता चलो मैं इन सबको सिर्फ देखूंगा, मेरी ऑरा को हाइड करना ही ज़रूरी है। और अब फिर हमें सीन चेंज को Luo Feng को दिखाया जाता है जहाँ पे Luo Feng भी उन दोनों बंदों की तरफ देखता है जहाँ पे उसने अपना ऑरा को रिलीज किया होता है। Luo Feng कहता है कि इनकी ऑरा को देखकर ऐसा लगता है कि ये जरूर at least domain lord level seven eight का या फिर हो सकता है डोमेन लॉर्ड लेवल नाइन के भी बंदे हैं, ये मेरे थोड़ा सा खतरनाक हो सकता है। फिर Luo Feng भी सोच रहा था कि उसे मोसा क्लैंसमैन की बॉडी को आ लेना चाहिए फिर नहीं, क्योंकि उसी से इसका सामना कर सकता है। फिर Luo Feng यहाँ पे सोच ही रहा होता है कि उसे यूज करना चाहिए या फिर नहीं। और अब फिर Luo Feng उन के देखता और कहता है कि सर क्या आप मुझसे लड़ना चाहते हैं? तो वो दोनों बंदे कहते हैं और हंसते हुए कहते हैं कि तुमने मेरे जूनियर को मारा और तुम पूछ रहे हो कि मैं तुम्हें यहाँ आराम से जाने दूंगा। और वहाँ पे वो बहुत ही जोर से गुस्से में दहाड़ता है। और अब फिर हमें सीन चेंज कर यहाँ पे बताया जाता है कि यहाँ पे जो दो स्पेशल इन्वॉय आए थे अनडाइंग श्रिन से, तो उनकी पावर भी बहुत ज़्यादा टेरिफाइंग थी। और यहाँ पे दूसरा ओल्ड मैन जो कि दूसरे से बोलता है कि मुझे नहीं लगा था कि ऐसा कभी होगा, मैं इसके लिए केयरलेस हो गया था। तो वो दूसरा बंदा भी कम्युनिकेट करके बोलता है कि हाँ ये तुम्हारी गलती नहीं है, मेरी गलती है, मैं थोड़ा केयरलेस हो गया हूँ। और यहाँ पे वो क्या था कि यहाँ पे वो उससे मिलने ही आते, लेकिन जबकि मर्तबा ये यहाँ पे आते तो Luo Feng ने पहले ही उन दोनों को ठिकाने लगा दिया होता है और उन सबको जरा सी देरी आई हुई होती है, नहीं तो वो उस बंदे को जरूर बचा लेते Luo Feng के हाथों से, लेकिन वो थोड़े से लेट हो चुके थे। फिर यहाँ पे हमें Luo Feng को दिखाया जाता है, जहाँ पे वो कहते हैं कि तुम मेरे टारगेट्स नहीं हो और मैं बहुत ही लेजी फील कर रहा हूँ तुम दोनों को मारने के लिए, इसलिए मुझे फोर्स मत करो। और फिर वो आगे की तरफ निकल जाता है, जिसे देखकर वो बंदे कहते हैं यहाँ से भागना चाहते हो। वो गुस्से में जाकर कहता है कि तुमने मेरे जूनियर को मारा तो चलो मैं इसको मारता हूँ। और अभी के मर्तबा एक बंदा वहीं रुकता है और जिसका वो स्टूडेंट होता है वो Luo Feng को मारने के लिए आगे बढ़ जाता है। और अब फिर हमें Luo Feng का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे आगे बढ़ रहा होता है, लेकिन तभी वहां पे उस बंदे को आते हुए देख रहा होता है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा किलिंग इंटेंट भरा हुआ था। और वो कहता है कि तुम मुझे सच में फोर्स कर रहे हो, जबकि मरते वक्त तुम मरना ही चाहते हो तो चलो मैं तुम्हें जहन्नुम में भेज ही देता हूँ। और अब फिर Luo Feng अपने मोसा क्लैन के बॉडी को रीअसेंबल करता है, मतलब उसको चेंज कर लेता है। और यहाँ पे उसने अपने अंदर ब्लड शैडो ब्लेड, अपने ब्लैक आर्मर शील्ड्स, इन सबको भी ले लिया था। अब यहाँ पे उसने जो वेपन को यूज किया था वो वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी के कोई भी हाई लेवल वेपन्स नहीं थे, वो सब कस्टम मेड थे जो कि ब्लड रिवर में रहने के लिए लाजमी थे, वो वहीं की वेपन से बने हुए थे। अभी के मर्तबा में Luo Feng को दिखाया जाता है जहाँ पे वो कहता है स्विच, और हमें दिखाया जाता है कि Luo Feng की अर्थ बॉडी मोसा क्लासमैन की बॉडी से चेंज हो जाती है और Luo Feng की अर्थ बॉडी अपने इंटरनल वर्ल्ड में आ चुकी होती है। वहीं पे मोसा क्लैंस की बॉडी आउटसाइड आ चुकी थी। यहाँ पे Luo Feng आसमान में उड़ रहा था। इसी के मर्तबा Luo Feng की जब बॉडी स्विच हुई तो किसी को नहीं पता चला कि आखिर यहाँ पे हुआ क्या। अब जैसे ही Luo Feng अपने बॉडी को स्विच करता है तो इसे देखकर यहाँ के दोनों बंदे भी हैरान हो जाते कि क्या उसकी एनर्जी। और अभी हमें उन दोनों बंदे को दिखाया जाता है जो कहते हैं कि अभी उसकी एनर्जी यूनिवर्सल लेवल नाइन की थी, लेकिन अचानक से ही उसकी एनर्जी गायब हो गई। अब यहाँ पे Luo Feng ने अपने मोसा क्लैन की बॉडी को यूज़ किया था और यहाँ पे जैसा कि हमको पता है कि मोसा क्लैन की बॉडी अपने असासिनेशन के लिए फेमस थी और उसके लिए यहाँ पे अपने एनर्जी को हाइड करना इतनी बड़ी बात नहीं। और अब फिर हमें उन दोनों ब्रदर्स को दिखाया जाता है जो कहता है कि मैं अपने डोमेन लेवल के पीक पे हूँ, यहाँ तक कि जब तक वो वर्ल्ड लेवल पे ना हो, मतलब कि सेक्टर लॉर्ड का बंदा ना हो, तब तक मेरे हाथों से वो मारा ही जाएगा। और यहाँ पे वो कहता है बंदे तुम बच के नहीं भाग सकते हो। हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जो कि स्माइल करता और अभी के मर्तबा Luo Feng यूनिवर्स स्पेस को फील कर पा रहा था, जैसा कि एक मछली पानी में तैर रही हो। अब फिर Luo Feng को ये बहुत ही अच्छा महसूस हो रहा था और Luo Feng कहता है कि अभी के मर्तबा मेरे पीछे ये दोनों पड़े हुए हैं। वो कहता है कि मैं आगे सही था, वो एक डोमेन लॉर्ड लेवल नाइन का बंदा है और यहाँ पे अभी के मर्तबा मैं जिस बॉडी को यूज कर रहा हूँ वो यूनिवर्स में अपने असासिनेशन के लिए फेमस है और यहाँ पे मैंने अपने नाइन यूनिवर्स प्राइमरी के उस टैबलेट्स को भी सीख लिया। तो चलो देखते हैं आखिर मेरी मोसा क्लैन की बॉडी की पावर कितनी टेरिफाइंग तक पहुंच चुकी है। और फिर फिर मोसा Luo Feng अपनी आंखों को बंद करता है जिससे एक मैड एनर्जी निकलती है और यहाँ पे वो एक एब्सोल्यूट पीक पे आ चुका होता है और उसकी आंखों से पूरी रेज और किलिंग इंटेंट निकल रही थी। और अब फिर हमें यहाँ पे उस बंदे को दिखाया जाता है जहाँ पे वो अटैक करता है, लेकिन अटैक के बाद उसके एक्सप्रेशन चेंज हो जाते हैं। वो कहते हैं कि ये कुछ अच्छा नहीं लग रहा, यहाँ पे कोई भी ब्लड और कोई भी फीलिंग नहीं है, वो एकदम से गायब हो गया है। वो कहता है कि आखिर वो चला कहाँ गया, आखिर वो इतना ज़्यादा फास्ट कैसे हो सकता है, मैं उसके पावर को फील क्यों नहीं कर पाऊँ। लेकिन तभी वहाँ पे उसके माइंड में आवाज़ आती है कि ब्रदर तुम्हारे और हमें दिखाया जाता है कि इन्वो यू जो कि एक उनमें से बंदा होता है वो पीछे मुड़ कर देखता है, लेकिन तभी उसके पीछे से एक ब्लैक आर्मर वॉरियर आता है जो कि अपने फ्लैश ऑफ ब्लेड से उस पर अटैक कर देता है। और हमें बताया जाता है कि क्लोज रेंज में अटैक करना मोसा क्लैंस की स्पीड की खासियत बात है, यहाँ तक कोई भी बंदा उसको डिफेंड नहीं कर सकता। हमें दिखाया जाता है इन्वो यू के जो कि इसको देखकर बहुत ज़्यादा शौक हो जाता है और वो इससे स्टॉल करने लगता है। हमें दिखाया जाता है वो क्या आता है नहीं, और हमें दिखाया जाता है कि Luo Feng का वो अटैक उससे टकराता है, लेकिन उसके पास अभी domain level nine genetic energy की मौजूद होती है जो कि एक ग्रे यूनिफॉर्म उसने पहना हुआ होता है और उस ब्लेड जो कि Luo Feng ने अटैक किया होता है वो बहुत ही फास्ट और शार्प होता है जो कि उसकी बॉडी को भी स्लैश कर देता है, जिसके कारण उसकी ग्रे यूनिफॉर्म थोड़ा सा डिस्पर्स हो जाता है। यहाँ पे उस पर एक मार्क आ जाता है, लेकिन फिर भी वो मार्क फिर से रिजनरेट कर देता है। और या फिर हमें उन दोनों को बंदे को दिखाया जाता है जहाँ पे इन्वो यू कहता है कि लकली मेरे पास आर्मर था जो कि अनडाइंग सिरिंज से बना हुआ था, वरना मैं तो अभी मारा ही जाता, मैंने अभी मौत को छू कर देखा है। यहाँ पे सोचता है कि आखिर ये इतना ज़्यादा फास्ट कैसे हो सकता है, ये नामुमकिन है, मैं तो उसको फील भी नहीं कर पाया था। और फिर बताया जाता है कि मोसा क्लांसमैन वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। अगर बात करें एब्सोल्यूट स्पेस लेवल की तो यहाँ पे Luo Feng का body second level countless stranges में आ चुका था और लिस्ट लेवल के मुताबिक यहाँ पे highest level ten thousand twelve flow थी। और यहाँ पे Luo Feng अपने मोसा क्लैन से टेन थाउजेंड इमेजेस को स्पेस में क्रिएट कर सकता था। वहीं पे Luo Feng की अर्थ बॉडी अपने पास से हंड्रेड इमेजेस को क्रिएट कर सकता था। अब यहाँ पे बैटल में देखा जाए तो इमेजेस प्रोड्यूस करना उतना ज़्यादा नेसेसरी नहीं है, लेकिन देखा जाए टेलीपोर्टेशन तो ये बैटल में बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, हद से भी ज़्यादा। और अब फिर हमें यह बताया जाता है कि एब्सोल्यूट स्पेस के फर्स्ट लेवल आर्क राइट में यहाँ पे सेकेंड लेवल काउंटलेस इमेजेस बनते हैं, जिनमें से कई सारे इमेजेस अनलीज होते हैं जो कि चारों तरफ एक्सप्लोजिव एक्सेलरेशन करते हैं। वहीं पे मोसा क्लैन अभी इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन पे आ चुका था, जिसकी टेरिफाइंग स्पीड बहुत ज़्यादा हो चुकी है। ऐसा कहना गलत नहीं होगा कि ये दूसरे मायने में टेलीपोर्टेशन ही है, क्योंकि इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा हो चुकी थी। और भी के मरतबा Luo Feng ने अपने इसी एक्सेलरेशन को यूज़ करके उसके पीछे आकर उस पर अटैक करना शुरू कर दिया था। यहाँ तक कि सेक्टर लॉर्ड का वॉरियर की भी स्पीड को देखा जाए तो यहाँ पर मोसा क्लैंसमैन की बॉडी उसको आराम से टक्कर दे सकता था।
और अब फिर हमें सीन चेंज कर मोसा लुफेंग को दिखाया जाता है जो कहता है इंटरेस्टिंग, तो तुम्हारे पास जेनेटिक आर्मर है, एक जेनेटिक आर्मर जो कि यूनिवर्स में बनता है। और अब फिर हमें यहाँ पे बताया जाता है कि लुफेंग भले ही एक आउटसाइडर हो लेकिन इन सब के बारे में लुफेंग ने बहुत अच्छे से नॉलेज प्राप्त की हुई थी। और यहाँ पे उसने ना के फादर्स के पास से भी ये पता किया था कि यहाँ पे एंशिएंट गॉड रून्स मौजूद है जो कि वर्चुअल कंपनी का बैटल गॉड यहाँ पे बैटल रिवर कॉन्टिनेंट कहा गया था, वहीं पे ये सारे जेनेटिक वेपन्स मौजूद। अब यहाँ पर जितने भी जेनेटिक आर्मर थे वो उतने ज़्यादा तो नहीं थे। और अब फिर लू फेंग ने उन सारी चीज़ों का अनुमान लगा दिया था। और अब फिर यहाँ पे हमें उस इन्वो यू के फेस को दिखाया जाता है जो अपने बंदे से कहता है कि मुझे जल्दी से आके मेरी मदद करो। और अब फिर वहाँ पे इन्वो मो जो कि उसका ब्रदर होता है वो कहता है हाँ मैं समझ गया। और अब फिर हमें यह बताया जाता है कि मोसा अपने सेकेंड अटैक को भी करने वाला था और ये फर्स्ट टाइम कहीं जैसा था। अभी के मरतबा लू फेंग ने अपने ब्लेड को स्पेस वॉर्प में कर दिया था और मोसा क्लैन उस इन्वो यू की तरफ देखता और कहता चलो देखते हैं कि आखिर तुम इसको कैसे डिफेंड करते हो। और हमें लू फेंग को दिखाया जाता है जहाँ पे लू फेंग ने उसके लाइफ कोड को देख लिया होता है कि वो कहाँ पे, और लू फेंग बड़ी स्पीड से उसके पास जाता है और वहाँ पे जाके अपने ब्लेड को उसी के अंदर घुसेड़ देता है। जहाँ और यहाँ पे लू फेंग कहता है कि यहाँ पे मेरी ब्लेड ये तो बहुत ज़्यादा स्पीड है, ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं किसी स्पेस को स्लाइस कर रहा हूँ, यहाँ तक कि मेरी बॉडी जो कि नॉनसन आर्मर्स को यूज़ कर रही होती वो भी अपने हेवनली ब्रिज के सिक्स लेवल को पास नहीं कर पाती। लेकिन अभी अगर मेरे पास मोसा क्लैन होता और मैं अगर उस हेवनली ब्रिज में होता तो मैं आराम से लेवल सिक्स से लेकर सात तक को आराम से गारंटी के साथ पास कर सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पर तो वो स्ट्रॉन्गेस्ट रेस है असासिनेशन में। और अब पे हमें इन्वो यू को दिखाया जाता है जहाँ पे वो कहता है कि क्या आखिर कैसा हो सकता, आखिर तुम मेरे आर्मर के एक ही ब्लेड में कैसे आर पार हो सकते हो। यहाँ पे इनको यू भी हेजिटेट नहीं कर सकता। और हमें थोड़ी दूरी पे ही प्योर फेदर टाउ को दिखाया जाता है जो कि अभी उन सबको छिप के देख रहा था। और यहाँ पे वो कहता कि आखिर ये बंदा कितना ज़्यादा स्ट्रांग हो सकता है जो कि उस आर्मर को आराम से भेंट दिया है। और और अब फिर हमें लू फेंग को दिखाया जाता है जहाँ पे उसको मारने के बाद वो वहां से निकलना चाहता था, तो जिसे देखकर वो बंदा कहता है कि यहाँ से तुम भागना चाहते हो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला। वो कहता है कि मैं अनडाइंग श्राइन का स्पेशल इन्वॉय हूँ और मैं यहाँ पे तुमको मार के रहूंगा। तो लू फेंग ये सुनकर शौक हो जाता है कि क्या अनडाइंग श्राइन इन्वॉय। और हमें इन्वॉय मो को दिखाया जाता है जो कहता है कि हाँ मैं एक स्पेशल इन्वॉय हूँ अनडाइंग श्राइन का, तुम्हें क्या लगा था क्या मैं मामूली सा बंदा हूँ। और वो कहता है कि चलो मैं तुम्हें अपने भाई का बदला लूंगा। और आप हमें लू फेंग को दिखाया जाता है जो कि अपने उस स्टोरेज रिंग को अपने पास रख देता है और यहाँ पे वो प्योर फर्दर बाबी उसके पावर को देखकर हैरान हो रहा था, लेकिन उसे एक चीज नहीं पता था कि लू फेंग ने उसको सेंस कर लिया। और यहाँ पे हमें लू फेंग के बारे में बताया जाता है कि मोसा क्लैंस के पास कोई भी सोल और स्पिरिट एनर्जी महसूस नहीं होती है। यहाँ पे वो दूसरों की एनर्जी और ऑरा को महसूस करते हैं जो कि हर एक लाइफ फॉर्म की अलग अलग होती है, जैसे कि नॉर्मल फ्लेश और नॉर्मल ब्लड लाइन्स की उन सबकी स्पिरिट एनर्जी को सेंस किया जा सकता है। यहाँ तक कि स्ट्रॉन्ग एनिमी की बंदे का लोकेशन उसके स्पिरिट एनर्जी से पता किया जा सकता है। लेकिन वहीं पर अगर बात की जाए मोसा क्लैन की, तो उनकी बात ही अलग है। वो वहाँ पे अपने स्पेस को फिल करके दूसरे को पता लगा सकते हैं। यहाँ तक कि प्योर फेदर टाउ जो कि डोमेन लॉर्ड का बंदा था जिसने अपने एनर्जी को हाइड किया था, उसे डिटेक्ट करना नामुमकिन था किसी और बंदे के लिए। लेकिन बात की जाए लू फेंग की तो वो यहाँ पे स्पेस को रिपल्स को फिल कर सकता था, जिसके मर्तबा वो आराम से उसको पहचान जाता था। और अब फिर हमें प्योर फेदर टाउ को दिखाया जाता है। जब उसे पता चलता कि ये बंदा उसको जान चुका है तो वो कहता है कि मैं कोई भी तुम्हें मारने का इरादा नहीं था। हमें लू फेंग मोसा को दिखाया जाता है, जहाँ पे वो कहता है कि तो तुम हो प्योर फेदर फैमिली के एल्डर, लेकिन ये अनफॉर्चुनेट है कि मुझे अभी ब्लड रिवर क्रिस्टल चाहिए। तो ये सुनकर प्योर फेदर टाउ के एक्सप्रेशन चेंज हो जाते हैं और कहते हैं नहीं। और अभी की मर्तबा वो यहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन हमें लू फेंग मोसा को दिखाया जाता है जहाँ पे वो कहता है तो तुम भागना चाहते हो। और यहाँ पे हमें उस बंदे को दिखाया जाता है कि वो यहाँ से थाउजेंड किलोमीटर दूर भाग गया होता है, लेकिन अभी लू फेंग की बॉडी जो कि मोसा क्लैन की थी वो उससे दस गुना ज़्यादा फास्ट, इसी के मर्तबा लू फेंग उसको बड़ी आसानी से पकड़ लेता है और यहाँ पे उसको मारकर उसके पास से भी उसके स्टोरेज रिंग को ले लेता है। और हमें लू फेंग को दिखाया जाता है जो अपने उस बॉडी को देखकर कहता है कि इसकी पावर तो बहुत ज़्यादा, पता नहीं मेरी अर्थ की बॉडी इस लेवल तक कब पहुंचेगी, मैं इसका एडिक्टेड हो चुका हूँ, ये फीलिंग ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और अब, और अब फिर मोसा क्लैन लू फेंग वहीं पे रुक जाता है जहाँ पे वो स्वैलोन माउंट सिटी से मिलियंस ऑफ किलोमीटर दूर आ चुका है। और अब फिर हमें लू फेंग को दिखाया जाता है जो कहता है कि मैं अभी मोसा क्लैन की बॉडी को ज़्यादा देर तक अपने पास नहीं रख सकता हूँ क्योंकि ये डेंजरस हुआ, क्योंकि जबकि मरतबा यहाँ पे कई सारे सेक्टर और डाइंग बैंक मौजूद है। अगर उन्होंने मेरे मोसा क्लैन की बॉडी को देख लिया और मैं हाई प्रोफाइल को देख लिया तो मेरे लिए खतरनाक हो सकता है, इसलिए मुझे ये अच्छा होगा कि मैं अपनी प्रोफाइल को कम से कम रखूँ ताकि मैं अपने सिर्फ यूनिवर्सल लेवल स्ट्रेंथ को यूज़ कर सकूँ। हमें लू फेंग को दिखाया जाता है जो फिर से स्विच करके अपनी ह्यूमन बॉडी को आ जाता है। और फिर हमें लू फेंग को दिखाया जाता है जो स्माइल करता है और कहता है कि चलो देखते हैं ये अनडाइंग स्ट्रिंग क्या है और इस प्योर फेदर टाउ के पास क्या है, आखिर आखिर में मुझे ये कैसा सरप्राइज देने वाला है। और आप हमें सीन चेंज का बादलों के दरमियान को दिखाया जाता है जहाँ पे लू फेंग ने उन चारों बॉडीज के स्पेस रिंग को ले लिया होता है, जिनमें से प्योर फेदर टाउ और वही दोनों बंदे जो कि हाईएस्ट स्टेटस को साइलेंट माउंट सिटी को रखते हैं। वहाँ पे लू फेंग ने प्योर फेदर टाउ को मारने से पहले उसको पहले ही ठिकाने लगा दिया होता है। इसी के मर्तबा लू फेंग ने उसके चारों के स्पेस रिंग को भी ले लिया होता है। लू फेंग उन सारे के स्पेस आइटम पे सेपरेटली देखने लगता है। यहाँ पे लू फेंग ने रॉक विन जा को पर्पसली हाइड किया होता है। लू फेंग ने प्योर फेदर टाउ और रॉक विन जो के स्टोरेज आइटम से दोनों को एक एक ब्लड क्रिस्टल मिला हुआ होता है। फिर लू फेंग ने फिर से रॉक विन जोंग को अर्लियर फिर से चेक किया होता है। फिर लू फेंग को दिखाया जाता है जहाँ पे लू फेंग को वहां से एक दो दो क्रिस्टल मिलते हैं जो कि ब्लड रिवर क्रिस्टल होते हैं। और फिर Luo Feng कहता है कि फाइनली मुझे यहाँ पे टोटल मिला के थ्री मिल चुके हैं। यहाँ पे मैं इसमें से दो एब्जॉर्ब करता हूँ, जिसके बाद मैं बाद में ब्लड वॉरियर बन सकता हूँ और फिर भी मेरे पास एक बचेंगे जो कि मिशन को कंप्लीट करने के लिए इनफ है। यहाँ पे Luo Feng कहता है कि यहाँ पे मेरे डेंजरस लेवल मिशन में दो मिशन थे, जिनमें से एक टेन थाउजेंड पॉइंट्स था, वहीं पे दूसरे को कंप्लीट करने के लिए वन लाख पॉइंट्स था। यहाँ पे मैंने अपने सारी चीज लगा दी और अभी के मरतबा मुझे इससे सबको एब्जॉर्ब करना होगा, जिसके बाद मुझे one lakh one thousand points एक ही साथ मिल जाएंगे। और फिर Luo Feng कहता है कि मैंने अपने फर्स्ट क्रिस्टल को बहुत ही सक्सेसफुली एब्जॉर्ब कर लिया था, अभी के मरतबा मुझे नहीं पता है कि आगे मेरे साथ क्या होने वाला है। और हमें यहाँ पे एक बात बताई जाती है कि यहाँ पे Luo Feng ने अपने डेंजरस लेवल मिशन को लिया हुआ था। अभी के मरतबा Luo Feng के पास मोसा क्लैन की बॉडी नहीं होती तो Luo Feng तो इसमें पक्का मारे जाने वाला था, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डेंजरस था और उसकी मोसा क्लैन की बॉडी वो तो अपने डोमेन लॉर्ड लेवल में ही थी। और फिर Luo Feng कहता है चलो इसके बारे में देखते हैं आखिर ये कितना होने वाला है। और अब फिर Luo Feng बाकी सारे स्पेस रिंग्स को देखने लगता है, जहाँ पे Luo Feng उस इनवॉय यू के स्पेस ब्रेसलेट को देखता है जो कि अंदर से बहुत ही बड़ा होता है। Luo Feng उसको अच्छे से एग्जामिन करता है, लेकिन तभी Luo Feng उसमें देखकर शॉक हो जाता है और कहता है नहीं ये इम्पॉसिबल है। और वो कहता है कि मैं इतना ज़्यादा लकी कब से होने लगा। और फिर Luo Feng के हाथ में एक बॉक्स आता है जो कि एक वुडन बॉक्स होता है और Luo Feng उसको बड़े ही ध्यान से ओपन होता है और यहाँ पे हमें उस बॉक्स को दिखाया जाता है जिनमें कि total ten blood river crystal होते हैं, जिसे देखकर Luo Feng भी हैरान हो जाता है और कहता है मुझे विश्वास नहीं होता। और वो कहता है कि मुझे अगर इन सबको क्रिस्टल को एब्जॉर्ब किया तो मैं एक लेजेंडरी ब्लैक वॉरियर बन सकता हूँ, यहाँ तक कि मुझे लेजेंडरी ब्लैक वॉरियर बनने के लिए टेन ही रिक्वायर से। और, और अब फिर, फिर से Luo Feng अपने स्पीड एनर्जी से वहाँ स्कैन करने लगता है, जहाँ पे उसे पीस ऑफ पेपर मिलता है जिसमें से उस पर कई सारे मार्शल उस पर लिखे हुए होते हैं, जिसपे कि कॉम्प्लेक्स वर्ड्स लिखे हुए होते हैं और उसमें एक वर्ड्स लिखा होता है सर योंग आपको मैं दस क्रिस्टल दे रहा हूँ जो कि आपको शॉर्ट टर्म में रिक्वायर देंगे और मैं ये प्रॉमिस करता हूँ और मैं बिलीव करता हूँ कि आप इसको अच्छे से यूज़ करेंगे। और ये वही लेटर होता है जो कि उसको टेन ब्लड रिवर क्रिस्टल दिए हुए होता है। फिर Luo Feng उस लेटर को पढ़कर ये रियलाइज करता है, क्या आता है कि तो ये टेन क्रिस्टल इन इनवॉइस के नहीं है, ये तो सी योंग के हैं। और हमें बताया जाता है कि ये सी योंग यहीं का City Leader है जो कि अभी सेक्टर लॉर्ड का बंदा है। और यहाँ पे वो कहता है कि सेक्टर लॉर्ड के स्टेटस के होने के कारण इसके पास दस क्रिस्टल होना ये उसके लिए आसान बात है। और अब फिर वो क्या आता है कि ये डोमेन लॉर्ड का बंदा इसके पास टेन क्रिस्टल होना ये थोड़ा ज़्यादा ही हो गया। और अब फिर Luo Feng अपने उसी के बारे में सोचता है कि आखिर उसे क्या करना चाहिए, क्योंकि Luo Feng के पास ऑलरेडी तेरह क्रिस्टल आ चुके थे। यहाँ पे वो क्या था चलो आगे देखते हैं कि आगे इनवॉय मो मुझे क्या सरप्राइज देने वाले हैं। और फिर लूफेंग इनवॉय मो के स्टोरेज रिंग को देखता है, जहाँ पे वो अपनी स्पीड एनर्जी से करके सबको एक एक करके चेक करने लगता है। लेकिन तभी सर्च के दौरान ही लूफेंग क्या था माय गॉड, हमें लूफेंग को दिखाया जाता है जो कि एकदम से शौक हुए रहता है। लेकिन तभी वो बबाता से जाके कहता है बबाता बबाता, और बबाता को दिखाया जाता है जो कि बहुत ही आलसी हुई होती है और वो कहती है लूफेंग आखिर क्या हो रहा है, यहाँ पे कोई भी टेक्नोलॉजी को यूज़ करना मना है, आखिर तुम्हें मुझसे क्या मदद चाहिए। तो लूफेंग कहता है जरा रुको, और फिर वो इनवॉय मो के स्पेस रिंग को ले आता है जो कि हंड्रेड मीटर डायमीटर के अंदर के आता है। वहाँ पे एक डार्क वे यूनिवर्स शिप आ जाता है और ये देखकर बबाता कहती है कि हाँ ये तो यूनिवर्स शिप है। तो लूफेंग उससे पता करता है कि बबाता इसको देखो, इसमें उसके अंदर एक स्टोरेज स्पेस में यहाँ पे एक यूनिवर्स शिप थी, आखिर देखो कि ये कितने लंबे समय से ये शिप एग्जिस्ट करता था। तो ये देखकर बबाता भी शौक होते हुए कहते हैं क्या यूनिवर्स शिप, और वो उसको स्कैन करने लगते हैं। और फिर हमें रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे लूफेंग अभी उन्हीं बादलों में होता है जहाँ पे वो अभी भी शौक हो रहा होता है। उसके डिटेल्स के मुताबिक जो कि वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी से उसे मिला था, उसे पता था कि यहाँ पे कोई भी टेक्नोलॉजिकल आइटम नहीं होता और यहाँ पे अगर किसी ने भी इस टेक्नोलॉजिकल आइटम्स को डिस्कवर किया तो उसका मतलब यहाँ पे उसको मार देना है। यहाँ तक कि एक यूनिवर्स शिप का यहाँ पे आना ये थोड़ा सा उसको अजीब लगा था। इसी के मरतबा लूफेंग ने ये सोचा कि ये जरूर उस एशियन गॉड रून से मिला होगा जो कि ट्रिलियंस ऑफ ईयर अगो से फाइट हुआ होगा, क्योंकि यहाँ पे यूनिवर्स शिप है जो कि यहाँ पे फाइट के दौरान यहीं पे रह गया होगा, जो कि अभी भी अनडैमेज है। मतलब ये कि ये एक ई या एफ ग्रेड का शिप होगा, नहीं तो आखिरकार ये इस टेरिटरी में कैसे आ सकता। और अब फिर हमें वाता को दिखाया जाता है जो कहते हैं लूफेंग मैंने इसे स्कैन कर लिया। तो लूफेंग उससे पूछता कि आखिर रिजल्ट कैसा रहा। तो वाता उससे कहती है कि मैंने ये कंफर्म कर दिया कि ये ब्लड रिवर कंटेंट के है और यहाँ पे थोड़ी सी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हो सकती है, क्योंकि ये यूनिवर्स शिप अभी फाइव लाख ईयर्स ही पहले बनी हुई थी, ये बहुत ही लाउजी है और कंपेयर किया जाए इसके यूनिवर्स शिप के तो ये अभी भी ए ग्रेड का है जो कि अभी लाइट स्पीड से भी एक्सेलरेट करने के लिए बहुत ही लंबा टाइम लेगा। तो ये सुनकर लूफेंग भी शौक हो जाता है। तो बबाता उससे पूछती है कि आखिर तुमने इसको कहाँ से डिस्कवर किया। तो लूफेंग उससे बताता है कि मैंने इसे इनवर के स्पेस रिंग से इसको डिस्कवर किया, जिसके पास अभी उसके पास एक जेनेटिक आर्मर भी मौजूद था। तो ये सुनकर बबाता उसको समझाती है कि इनवॉय ऑफ अनडाइंग सिम ऐसा लगता है कि ये बंदा सेक्टर लॉर्ड के बंदे के अंदर है जो कि अभी अपने अनडाइंग के ब्रेक थ्रू करने के लिए आया हुआ है और वो कहती है कि शायद उसी ने इस शिप को बनाया होगा। तो ये सुनकर लूफेंग में शौक हो जाता है। अब यहाँ पे बबाता लूफेंग को बहुत सारी चीज़ें बताती है, लेकिन लूफेंग कहता है छोड़ो भी, मुझे आखिर इसमें पढ़ना ही नहीं है। और फिर लूफेंग कहता है कि मैंने अपने बहुत ही अच्छा फॉर्च्यून इस बार अर्न किया है। और फिर लूफेंग उसे चारों स्टोरेज आइटम दे देता है। वो कहता है कि बबाता इसमें कई सारे ट्रेस और आइटम मौजूद है, मेरे पास अभी इसको सर्च करने का टाइम नहीं, इसलिए तुम इसको अच्छे से देखो और यहाँ पे सारी लिस्ट को अच्छे से सॉर्ट आउट करो।
तो बाता कहती कोई दिक्कत नहीं, इसे मुझ पे छोड़ दो। और बाता उसको सॉर्ट आउट करने लगते हो। फिर लूफेंग कहता है कि अभी रुको, मैं थोड़ा सा कंटेक्ट करना चाहता हूँ, आखिर ये कैसा चल रहा है। तो आता कहती है कि पाँच मिनट बाद मैं इन सबको कर दूंगी। और अब फिर लूफेंग भी वहाँ से मिड एयर में आ जाता है। और अब फिर मैं सीन चेंज को लेट नाइट वाइल्डरनेस का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे लूफेंग अभी प्रैक्टिस कर रहा होता है अपने उस ब्लड रिवर क्रिस्टल के साइड इफेक्ट का फीलिंग को, कि आखिर उस ब्लड रिवर क्रिस्टल को एब्जॉर्ब करने के बाद उसके बॉडी में क्या क्या चेंजेस आए थे। यहाँ पे लूफेंग ने एक को एब्जॉर्ब कर लिया था जो कि बहुत ही शॉकिंग था। और ये मिस्टीरियस क्रिस्टल अपने फ्यूजन यूनिवर्स एनर्जी के साथ फ्यूज हो जाती थी, जो कि उसके ओरिजिन इनफ्यूज अटैक को बढ़ा सकती थी। और जबकि मर्तबा लूफेंग इसको यूज करता तो यहाँ पे लूफेंग के चेस्ट पे एक मार्क बन चुका होता, जो कि एक गोल्डन हॉर्न बेस्ड स्केल्स के जैसा ही था, जो कि कंपैरिजन ये सिंपल और वीक लग रहा था। और अब फिर लूफेंग ये सब के बारे में सोच रहा था, जहाँ पे वो कहता है कि इसकी मेन पॉइंट फिजिकल चेंज है। जब मैंने इसको एब्जॉर्ब किया था तो मैं पहले एक एपमैन बन गया था, फिर स्केल बीस्ट, वहीं पे फिर रोबोट जैसा बन गया था, और उसका चेंज बहुत ज़्यादा वायलेंट है और ये अभी तक विन हो गया है। तो यहाँ पे तो मैं कुछ भी कर नहीं सकता हूँ और इसकी और भी खासियत प्रॉपर्टी हो सकती है। और फिर लूफेंग यहाँ पे कहता है कि मैंने अपने सेकेंड और थर्ड क्रिस्टल को एब्जॉर्ब कर लिया। और और अब फिर लूफेंग बबाता से कम्युनिकेट करने लगता है। इसके बाद लूफेंग अपने फोर्थ क्रिस्टल को एब्जॉर्ब करने वाला था। और अब फिर बबाता से लूफेंग पूछता है कि क्या बबाता यहाँ पे कोई और ट्रेस मौजूद है। तो भाई लोग इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं क्या लूफेंग को उसमें से कोई ट्रेस मिलता है या फिर नहीं, या फिर लूफेंग को उसमें से कुछ नहीं मिलने वाला और लूफेंग के आगे वाला प्लान क्या होने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।